Hello everyone, welcome to Vibha's life. कैसे हैं आप लोग? आई होप सब लोग अच्छे होंगे। आप लोगों की दुआ से हम लोग भी अच्छे हैं। अभी सुबह के बज रहा है पौने पाँच। चल रहे हैं बनाने सब्ज़ी तो उसके लिए अभी देखिए हम इसमें लहसुन छीले थे, वो पीसने के लिए डाल रहे हैं और आधा प्याज लेंगे पीसने के लिए। तो आज सब्ज़ी है मेरा सूरन का। एकदम मस्त बनाएँगे। आप लोग अगर इस तरीके से बनाएँगे तो फिर नॉनवेज इसके सामने तो फेल है। तो आप लोग देखिए, ये देखिए अब सूरन को तलने के लिए हम इसमें तेल डाल दे रहे हैं कढ़ाई में। और ज़्यादा तेल नहीं डालेंगे, उतना ही डालेंगे कि सूरन भी हो जाए और उसी में फिर हम सब्ज़ी का छौंक भी लगा दें। तो अभी इतना सही है तेल। और पेस्ट बनाने के लिए देखिए हम इसमें लहसुन प्याज डाल लिए हैं और तड़का लगाने के लिए प्याज को बारीक बारीक एकदम पतला पतला काट लेंगे पूरा। पीसेंगे कम प्याज और तड़के में हम ज़्यादा डालते हैं। बस आधा प्याज हम पीसने के लिए लिए हैं और डेढ़ प्याज, दो प्याज काटे थे तो आधा पीस दे रहे हैं, डेढ़ ठो उसमें डालेंगे तड़के में। तो अभी तो देखिए मेरा तेल हो गया तो अब सूरन डाल के फ्राई कर लेंगे। अभी इधर सूरन डाल देंगे, फ्राई होता रहेगा। फिर इसके बाद हम उधर मसाला का पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए मेरा तेल इतना सही है, इतने में सूरन आराम से हो जाएगा। और ये है मसाला में हम डाल रहे हैं धनिया पाउडर है इसमें, जीरा पाउडर, मरीच पाउडर। ये तीनों हम सब्ज़ी मसाला बनाए हैं एक में तो ये हम दो चम्मच करीब ले लिए हैं। बस इसी का पेस्ट बनाएँगे और इसमें कुछ नहीं डालेंगे, थोड़ा सा पानी इसमें ले लिए हैं। और मेरा सूरन तब से पकेगा। ये देखिए मेरा हो गया सूरन, पक गया है एकदम अच्छे से, मसाला भी मेरा पिसा गया है। तो अभी सूरन को निकाल लेंगे पूरा। ये देखिए इतना तेल मेरा बच गया था, तो इसमें तेज़पत्ता और जीरा हम डाल दिए हैं। और अब इसमें थोड़ा सा हींग हींग तो मेरा हर सब्ज़ी में जाता है। और ये है कूटा हुआ अदरक, इसमें थोड़ा सा। और फिर इसमें दो ठो खड़ी लाल मिर्च डाले हैं तड़के में। और अब ये प्याज जो पतला पतला काटे थे, प्याज है। अभी इसको अच्छे से डाल के भूनेंगे प्याज को। इसमें थोड़ा सा नमक मिक्स करेंगे, जल्दी से ऐसे गल के प्याज भुना जाता है तो थोड़ा सा नमक डाल देंगे। उसके बाद इस प्याज को एकदम गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे।
गोल्डन ब्राउन होने तक भूनते हैं तो वो जब गलता है तो उसका स्वाद बहुत अच्छा आता है। आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा एक बार। तो अभी देखिए मेरा प्याज एकदम अच्छे से भुना गया है, गोल्डन ब्राउन हो गया है। और अब इसमें जो पेस्ट बनाए थे, लहसुन और प्याज और धनिया, जीरा, मरीच का। धनिया का पाउडर ही था और मरीच जीरा का भी उसी में था, लेकिन उसको भी अब इसके साथ पीस दिए हैं तो अच्छा हो जाता है स्वाद। तो वो डाल दिए हैं और इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि मसाला अच्छे से पके। धनिया भी है तो अच्छे से पकना चाहिए। इसमें हम अभी हल्दी नहीं पीसे हैं तो इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देंगे। और मिर्च भी खड़ा नहीं पीसे हैं हम, बस दो ठो डाले हैं तो अभी मिर्ची पाउडर थोड़ा सा लेंगे। इसमें मिर्ची पाउडर से ही तेजाई आता है अच्छा रहता है। हमको हरा मिर्च इसमें नहीं पसंद है तो नहीं डालते। वैसे मिर्च पाउडर ही डालेंगे तो अच्छा रहेगा। अभी ये देखिए एक चम्मच गरम मसाला है। बस एक चम्मच डालेंगे क्योंकि जो सब्ज़ी मसाला हम पीसने में डाले थे, धनिया और उसमें जीरा मरीच का पेस्ट था तो उसमें भी था, इसलिए कम डालेंगे। और ये मेरा मसाला भुना रहा है, तब से हम चावल धुल के रख लिए हैं अपना बंद करके क्योंकि मेरा सब्ज़ी हो जाएगा तो इसी पे चावल रख देंगे, मेरा तो जल्दी हो जाएगा। सुबह में एकदम जल्दी जल्दी करना पड़ता है छः बजे तक तैयार खाना, टिफ़िन तो इसीलिए अभी देखिए मेरा मसाला हो गया है, अच्छे से भुना गया है तो इसमें सूरन डाल करके मिक्स करेंगे अच्छे से। सूरन तो भूनना नहीं है, ये तो खुद फ्राई हुआ है। तो अभी इसको बस थोड़ा सा इसमें डाल करके मिक्स कर लेंगे मसाले में। टमाटर नहीं डाले हैं इसमें, टमाटर नहीं डालना है। ये देखिए भुना गया है मेरा, अब इसमें पानी डाल देंगे। थोड़ा सा पानी डाल के पहले पूरा मसाला अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी जितना ग्रेवी आपको चाहिए उतना डाल लीजिए, ज़्यादा पानी लेकिन अच्छा नहीं लगता, बस थोड़ा सा, बस इतना ही हम पानी डालेंगे क्योंकि हमको चावल से भी खाना है। तो ये सही है, पकेगा तो और थोड़ा कम होगा। नमक हम थोड़ा सा डाले थे, इसलिए थोड़ा सा और डालेंगे, उतना कम होता, अभी इतना सही है। अब ये मेरा नमक पड़ गया, अब इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद इसको थाली से ढककर छोड़ देंगे, पकेगा। अभी इसको साइड वाले चूल्हे पे रख दे रहे हैं और इस पे चावल चढ़ा देंगे तो मेरा सब्ज़ी और चावल साथ में पक जाएगा तो जल्दी से हो जाएगा। और ये सब जब से पक रहा है तब से हम अपना आटा थोड़ा सा लेके गूँथ लेंगे।
तो चावल हो जाएगा, उसके बाद हम रोटी बना लेंगे। ये देखिए मेरा चावल हो गया है, सीटी आ गया। अब इसको उतार लेंगे। उसके बाद देख लें थोड़ा सब्ज़ी पक गया कि नहीं, ऐसे पक गया होगा। चावल हो गया तो सब्ज़ी भी हो ही गया होगा, कितना लेट लेगा <laughs> ये पकने में। ये देखिए मेरा हो गया सब्ज़ी। एकदम इसका ग्रेवी भी परफेक्ट है। अभी इसको ढक कर छोड़ देंगे। अब हम पहले रोटी बना लेंगे, उसके बाद सब्ज़ी को पलट लेंगे दूसरे बर्तन में। अभी तब से इस चूल्हा पे इसको रख दिए हैं, अभी रोटी बना लेंगे। अभी देखिए मेरा सारा खाना बन चुका है। अब हम टिफ़िन लगा रहे हैं, सलाद भी काट लिए हैं, सब्ज़ी भी हम अपना दूसरे बर्तन में पलट लिए हैं। आ, उसी कढ़ाई में छोड़ देते तो ये काला हो जाता है, लोहे का कढ़ाई है। लोहे के कढ़ाई में आप सब्ज़ी बनाइए, बहुत स्वादिष्ट लगता है। तो अभी हम मेरा सारा काम पूरा हो गया, टिफ़िन भी हो गया। अब ड्यूटी जाने के लिए तैयार हैं। अभी वो देखिए ड्यूटी चले गए। अभी हम ये थोड़ा सा मक्खन था फ्रिज में तो हम सोचे इसका घी बना लें, तो वो रख दिए हैं घी बनने के लिए। और घी बना के हम पूरा काम करके नहाने चले गए। आज ज़्यादा साफ़ सफ़ाई नहीं करना था क्योंकि कल हम खाना ही नहीं बनाए थे। बस सुबह में थोड़ा चाटू पराठा किट्टू के लिए बनाए थे तो उतना गंदा नहीं हुआ था किचन, इसलिए जल्दी से हो गया। तो अभी हम नहा भी लिए। अब नहाने के बाद चल रहे हैं खाना खाने। ये देखिए सब्जी है, रोटी, चावल। पहले अब चल रहे हैं पुच्चू को खिला खाना देने पहले।
देखिए मेरा पुच्चू खाना खा रहा है। देखिए आवाज़ सुना तो ऊपर देखने लगा। खा पुच्चू खा, खा लो, खा ला, खा ला। इसीलिए हम नहीं बोल रहे थे अभी। ये देखिए आवाज़ सुना तो ऊपर देखने लगा। खा ला, अच्छा खा ला।
अब ये धीरे धीरे खाना खाने लगा है। नहीं ठंडी भर एकदम बिल्कुल खाना नहीं खाया था, अब खाने लगा है थोड़ा बहुत। देखिए तो अब हम भी चलें थोड़ा खा लें। तो आप लोगों को बताते हैं कैसा है सब्जी का स्वाद। बहुत अच्छा, एक बार ज़रूर आप लोग ट्राई करिए मेरे तरीके से, आप लोग बहुत पसंद करेंगे। ये नॉनवेज फेल है इसके आगे अगर ये बनाएंगे तो।
तो ये था मेरा सूरन का सब्ज़ी सुबह का। अगर आप लोगों को ये मेरा सब्ज़ी पसंद आया इसका रेसिपी तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और जो नए हैं मेरे चैनल पे प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। जो नहीं किए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब वो भी कर दें। और वीडियो को प्लीज़ आप लोग लाइक ज़रूर करिए, पसंद आए तो भी, नहीं पसंद आए तो भी, पर लाइक करिए। मिलते हैं अगली ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।